असलाम अलेकुम दोस्तों वेलकम बाग तो माई यूटूब चैनल इस तो ओफिशेल व्लॉग दोस्तों ऐसा है आज मैं डीमाट जाने वाला हूँ जो अपना नया खुला था ना यहां पर अपना सिवाजी शर्कल के पास अपनी सटाप्टी ऑस्पर के पास जो नया डीमाट खुला था मैं वहाँ जाने वाला हूँ तो सोचाओ वहां का एक वीडियो बना दे वैसे तो उसको खुल के बाट टाइम हो गया है ओपन होके करीबन कुछ महने हो गये हैं और यहां से कापी सारे लोग गए भी वहां पर मेरी फैमिली कितने बार गई है मेरी वाइफ मेरी बड़ी बहन सब जाती रहती हैं वहां पर लेकिन मुझे कभी जाने का मौका नहीं मिला तो आज मेरी चुटी है आज मैं शाम में जाने वाला हूं तो सचा आज वीडियो बना के डाल दू इस वारे मेरी तरह जो लोग काम दंदे में पसकर वहां नहीं जा पाए हैं इनके वीडियो होगा मैं आपको अंदर से दीमाट दिखाऊंगा वह नया बनाया कापी बड़ा भी है और वहां पर किस तरह की शॉपिंग कर रहा हूं क्या ले रहा हूं वह सब भी आपको दिखाऊंगा दोस्ते मैं आपको बता दूब बहुत सस्ता नहीं होता है लोग को रहता तो बहुत दिनों बाद मुझे मौकह मिला है वहां पे जाने का तो आज मैं जा रहा हूं वहां पर वीडियो बना रहा हूं तो जो लोग नहीं गया है वह भी देख लें अच्छा ओगा ठीक है तो चली आज साम में जाने होला हूं तो अब सीधा जाते मत वीडियो वे और हम लोग इस वक्त निकल चुके हैं डीमाट के लिए तो इस वक्त तक्रीबं शाड़े-7 वजने को आ रहे है शाम के और जैसे कि मैंने आप से कहा था कि हम लोग शांव में जाने वाले हैं तो तो मैं अपनी स्कूटर पर लेकर जा रहा हूं मेरे साथ मेरी वाइप तो अंदर आने के बाद अज्जू ने अपनी पॉजिशन समाल ली है ट्रॉली में घूम रहा है और अन्नू ने शुरुआत कि है मसालों से यहां पर सब मसाले रखे हुए है यह पूरा मसाले वाला सेक्षन है तो यहां पर अन्नू मसाले चूस कर रही है यहां पर ऑइल का सेक्षन है यहां पर देखे यह घी है और यह सारे ब्रेंडेट ऑइल है अगर आप ब्रेंडेट ऑइल यूज़ करते हैं तो यहां पर और आप यहां पर लोकल भी देख सकते हैं यहां पर लोकल आइल जो हम लोग यूज़ करते हैं वह यहां पर और यहां पर डिसकाउंट भी बताया गया है देखिए 134 का 100 रुपीस 140 का 96 तो कुछ इस तरह के चोटे-मोटे पैंपर है हगी से और भी बहुत सारे ब्रेंड पता नहीं क्या क्या आते हैं तो अन्नु मुझे बता रही है कि यहां पर 50 परसेंट डिसकाउंट बता रहे हैं कि अज्जू के लिए हगीज भी आ गई है कि यह ग्राउंड फ्लोर है दोस्तों बढ़ोप options केला सेे तो अन्नु को दोस्तों यहां पर पर क्या है कि Г्राउंड फ्लोर को उसको ज्यादा कुछ लेना नहीं था कूए अन्नु को जैद दर खाने पीने की चीजें और अन्नु को ज्याए तर यूज करना ली चीज़ा अगी तो हम लोग अभी जाने वाले तो हम लग फ्रस्ट फ्लोर पर आ चुके हैं और यहां पर देखिए इस चैर केस्ट पे भी एक चोटी सी दुकान लगी है यह नहीं का है लेकिन यहां पर भी एक कुछ बेश रहे हैं और आपको एक छोटी सी बात बताओं दोस्तों तो यह देखो यह जो सीविंग किट है जो स्मी दागा आता है सीविंग किट जिसे बोलते हैं अन्नु को सिर्फ यह लेना था इसलिए यह डीमाट तक आई है आप इ लेना था इसलिए वह यहां पर आई है यहां पर आख देख सकते हैं तो ब्लैंकेट है बच्चों के लिए भी है और बड़ों के लिए भी है तो हम लोग यहां पर भी यह देखिए डिसकाउंट है हर चीज़ पर थोड़ा बहुत डिस्काउंट्स यहां पर मिल जाता है तो हम लोगने यहां से भी यह ब्लैंकेट्स लेने का सोचा है यहां से दो ब्लैंकेट्स अन्नू ने उठा लिए और एक अज्जू के लिए भी ले रही है एक बेबी पैंडा वाला अज्जू ने जिप किया तो यह भी ले लिया इसने बाकी यहां पर तो ज्यादा तर कपड़े वगरा दिख रहे हैं और थोड़ा बहुत डबा बाटली भी है तो यह हमारा बाट्क टावल का सेक्शन तो यहां पर इसब टावल से तो अन्नु मुझे बता रही है कि छूकर देखो कितना सॉफ्ट है और वाकई में काफी सॉफ्ट टावल से तो यहां पर देखिए बाट टावल जो है यहां पर यह हैंकी जे 59 डूपीज की तो जो चीज दोस्तों अपने यहां पर 20 वे की मिलती है तो इसको इग्नोर करो कुछ चीज़ें ऐसी है जिसको आपको इग्नोर करना पड़ेगा यहां पर तिकि वह यहां से ज्यादा डिस्कार्ण में अपने लोकल बाजार में मिल ज तो यह देखिए डबा बाटली जो मैंने आपको बोला था तो यह है यहां पर एक बीबी का फोटो शूट चल रहा है उसके पापा के साथ और यह अज्जु ने अपनी एक फिवरिट बॉटर उठाली पैंडा वाली है को चेह में गञाली और हो घघर का मिया है कि हो गया काम हि recommend कर स्सुर्प वाटर बॉटल बच्tar के लिए बड़ों के लिए प्राइस है बहुत किसम की वॉत बॉर दॉह पर अब है घर तो अबहने आसे अन्नु को वattर बॉटल्स नेनी है तो स्लेक्ट कर रही है वो कौन सी बॉटर बॉटल ले यह आप देखें यहाँ पर बकेट वगएरा है यह डैस बीन्स है चोटी बड़ी हर साइज में इसके आगे दोस्तों खिलोना है वहाँ पर भी हम लोग जाएंगे अविसली अज्जू है साथ में तो इसने दो-दो अलग-अलग मतलब कलर्स की बॉटल्स टी है सही है यह चोटा सा प्यानो यह घर पर एक्चुली है अज्जू के पास लेकिन यहाँ से इससे तोड़ा चोटा है आख con clean या तो ये बात दोस्तों साबीत हो जाती है कि बच्चे जो देखte हो करते हैं इसको मैं रोखनाओं फिर बी हो जाके तुन-टून-टून दवारा है उसको क्यों कि पहले मैंने किया ना तो बच्चे जो देखते हो सीकते कि यहां से आगे जाने का दोस्तों यहां पर जो है क्या बोलते हैं उसको कटलेरी वगएरा है और साथ में यह आपके प्राइपन कुकर्स प्रेशर कुकर वगएरा सब कुछ है और अज्जु अपनी चीजों में मगन है हम लोग अपना कुछ जून रहे है और अज्जु अपना कुछ जून रहा है तो यह बॉल उसको पसंद आया और अपनी बॉल लेंगे ज़रूर पहले अन्नु को देख लेते हैं वो क्या ले रही है यहां पर जो टिफिन से स्कूल से लेकर ऑफिस जाने तक कि टिफिन साप य है यह बाकी सब यह भी घरेल Rohusama ने यहां पर सीजर्स वगरा और नाईफ है और जो अपने चिमटे यह हम पंटे आते नवा ऍा पकड़ गरम दर चीजसाओ को पकड़ने के लिए तो यहां पर नों को एक फ्राइपध लेना है तो यहां पर है फ्राइपन जो लेना है और इसने एक स्लेक भी क्या था कि यह देखे यह वाला यह इसने स्लेक यह लेकिन यह मैंने रिजेक्ट कर दिया क्योंकि बहुत ही लाइट वेट था अ मुझे लगा यह ठीक नहीं है इसकी जो कॉलिटी हो सही अच्छा वाला देखके ले लेंगे लेकिन यहां पर कुछ पसंद नहीं आया कि सब लाइट वेट थे दोस्तों यहां पर अपने को कैसा है वी वाला चीए मजबूत ही तो मैं यहां पर वापस आया हूं अज्जू के लिए बॉल लेने तो यलो कलर का बॉल मैंने चूज किया है क्योंकि यलो कहीं घूम जाए तो भी आसानी से मिल जाता है और मैं अपने लिए भी खिलोना ले रहा हूं तो यह मेरा खिलोना है रूबिक्स क्यूब 3x3 रूबिक्स क्यूब सबको पता है मैं इसका बहुत दिवाना हूं टाइम पास के लिए मैं यही सब बनाते बैठत हूं इसके जो अल्गोरिधम से ना दोस्तों वह मुझे बहुत पसंद आते हैं इससे माइन भी शार्प होता है अरे वाह यह देखो अपने लिए एक प्लेट निकाला दोस्तों के खाना खाना बुलके दिखा रहा है मतलब यह इसी में खाना खाएगा तो मैंने बुलाड़ तो यहां पर अज्जू अपनी चीजों में मगन है और अन्नु यहां पर जो है वो मैट ले रही है डोर मैट जिस पर पैर पोस्ते हैं चपल उतारते हैं यहां पर घर करी और अज्जू अपनी मस्ती में मगन है यह देखो अब्दुल्ला दीवाना तो फाइनली अन्नु ने मेरे ले भी कुछ लेने का डिसीजन लिया मेरे उपर भी थोड़ा अरहम किया और यह एक मेरे लिए टी-शेट इसने ली प्यूंकि मैं ऐसी टी-शेट पहनता हूं दोस्तों एक टी-शेट ले लेने के बाद में मैंने और रिक्वेस्ट किया के एक भी मुझे शाहिए तो एक टैक भी अन्नु ले रही है तो एकदम बेसिक कपड़ें जो मैं हमेशा पहने रखता हूं ज्यादा मैं क्लासिक या फिर ऐसे कुछ है वी कपड़े नहीं पहनता और यह देखो बाबा यहां पे अलग ही नाजा रहा है यह बच्ची ट्रॉली में टैमपस करें और अज्जू उसको देख रहा है कि मैं यह देख रहा हूं कि इसको क्या हो गया एकदम हैंग मोड पर चला गया और कंटिनिस्ट्री उसी को देख रहा है हाँ टाटा वाइवाई तो वापस आ गया हम लोग यहां पर अन्नु को यहां पर एक डबा लेना था एक डबो का सेट लेना था एक्चुली तो यह देखे दोस्तों इसके अंदर चार डिब्बें इससे छोटे और वो सिर्व हम लोगों को डाई सो रुपे में आए और यहां पर एक जूस लेना था ट्रॉपिक आना का तो ट्रॉपिक आना शायद दी मिला नहीं तो नैश्रल का एक ले लिया और अज्व के लिए छोटे पौच भी ले लिए अब यहां पे ये जो है फ्रीर आइटम पर यहां पर इनको लेना है क्या कहते है उसको मैयनिस और इसके सबलना इसमंड ourogeny पर चीजें तो फाईनली हम लोग बिलिंग कंडर प्यागाएं यहां पर हम लोग प्रोन क्रोम्त पर एंग कांटर और यहां वैसे हैं पर लगी होती है तो मैं यहां लाइम में खड़ाओं हूं, तो finally हमारा बिल settlement हो गया है, तो मैं आपको बिल एक बार अच्छे से दिखा देता हूं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यह इतने सारे आइटम है, छोटे मोटे आइटम तो मैंने आपको दिखाया है नहीं, यह इतनी सारी चीज़ें हम लोगों ने पर्चेस की है जो मैंने आपको ठीप से नहीं दिखाया जो बड़ी बड़ी चीज़ें हमने लिए वो मैंने आपको दिखाया तो टोटल विल हमारा दोस्तों यहां पर हो रहा है 4,963 लेकिन अगर आप देखेंगे कि MRP के हिसाब से हमारा एक हजार कम से कम 1,164 रुपीज हमारा बजगी है और आखरी बात दोस्तों यहां पर यह देखिए मैं यहां पर पार्किंग में अपनी बाइक लेने के लिए तो मैं आपको बता दू जो लोग बाइक से आना चाहते अप बिन्दास आइये इसी बिल्डिंग की बेस्मेंट में जो आ पारकिंग फ्री है two wheeler की पारकिंग फ्री है four wheeler की शायद payd करना पड़ेगा लेन टू विलर फ्री है कोई पैसा नहीं आप बिंदा से यहां पर पार्क कर सकते हैं और अपनी गाड़ी वापस आराम से लिके जा सकते हैं बस पार्किंग जो है आपके ओन रिस्ट पे रहेगी